सुपरस्टार मिथुन चक्रवर्ती की पहली शादी के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। योगिता बाली से शादी करने से पहले मिथुन ने helena luke के साथ सात फेरे लिए थे। हालाँकि यह शादी महज चार माह ही चल पाई थी। तीन साल बाद अचानक अफवाह उड़ी कि हेलेना फिर से मिथुन चक्रवर्ती के साथ रहना चाहती हैं। इस अफवाह से योगिता बाली परेशान हो गईं। तब हेलेना ने एक इंटरव्यू में पूरे मामले पर सफाई दी और कहा कि काश मेरी शादी मिथुन से न होती। उन्होंने ये भी कहा कि मिथुन कितने ही अमीर क्यों न हो जाएं, मैं फिर से कभी उनके साथ नहीं रहूंगी। उन्होंने मिथुन से शादी के बाद अपनी दर्द भरी दास्तान शेयर की थी। उन्होंने कहा, ये चार माह की शादी मेरे लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं है। काश ये शादी नहीं होती। उन्होंने मेरा ब्रेन वॉश किया और मुझे विश्वास दिलाया कि वह मेरे लिए बने हैं। दुर्भाग्य से वह अपने प्लान में सफल हुए। एक्ट्रेस सारिका से ब्रेकअप होने के बाद मिथुन चक्रवर्ती की मुलाकात मॉडल एक्ट्रेस helena luke से हुई। दोनों पहली ही नज़र में एक दूसरे को पसंद करने लगे। उन्नीस सौ उन्यासी में हेलेना ने महज इक्कीस साल की उम्र में चुपचाप शादी कर ली और दोनों साथ रहने लगे। कुछ ही दिनों में दोनों के बीच झगड़े होने लगे। मिथुन भी उस समय बॉलीवुड में पूरी तरह से स्थापित नहीं हुए थे। हेलेना को मिथुन बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं दे पा रहे थे। इसके अलावा मिथुन के कजिन भी उनके साथ रहते थे। इससे हेलेना को और भी ज़्यादा दिक्कत थी। नतीजा ये हुआ कि चार माह के भीतर तलाक हो गया। हेलेना ने इंटरव्यू में कहा था कि उन्होंने ही मिथुन से तलाक मांगा था। मेरे लिए यह शादी बुरा सपना साबित हुई। हेलेना ने इंटरव्यू में कहा था, मैंने ही मिथुन को छोड़ा था, तलाक मांगा था। वह भले ही कितने बड़े स्टार क्यों ना बन जाएं, लेकिन मैं अपना फैसला नहीं बदलूंगी। भले ही वह कितने भी अमीर हो जाएं, मैं फिर से उनसे रिश्ता नहीं जोड़ूंगी। मैंने तो उनसे अलमोनी भी नहीं मांगी। मेरे लिए यह शादी बुरा सपना साबित हुई और अब हमारे बीच कुछ नहीं बचा है। मुझे मिथुन की इस बात से ज़्यादा घृणा है कि वह महिलाओं को पब्लिसिटी स्टंट के तौर पर यूज़ करते हैं, उनके बारे में बातें करते हैं। जहां तक मेरा सवाल है तो मैं उस शख्स के बारे में अंतिम बार बात कर रही हूँ। कुछ माह बाद तलाक की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, फिर वह जो चाहें कर सकते हैं। हेलेना ने शादी के बाद की जिंदगी का खुलासा करते हुए कहा था, मुझे इस शादी से कुछ हासिल नहीं हुआ। मैं घर पर अकेले मिथुन का घंटों इंतजार करती थी, लेकिन वह सिर्फ चार घंटे ही मिल पाते थे। मानसिक पीड़ा का दर्द बर्दाश्त से बाहर था। मैंने पाया मिथुन को सिर्फ खुद से प्यार था और किसी से नहीं। मैं उनसे बहुत छोटी थी, लेकिन ऐसा लगता था कि मैं उनसे बड़ी हूँ। वह बहुत ही अपरिपक्व इंसान थे, शंकालु स्वभाव के थे। मैंने उन्हें बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो पाए। उन्हें लगता था कि मैं अपने एक्स जावेद खान से मिलती हूँ। जब योगिता बाली से हेलेना के बारे में सवाल किया गया तो एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, लोग कहते हैं कि मिथुन ने इसलिए मुझसे प्यार किया क्योंकि मैं हेलेना के जैसे दिखती हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हम दोनों के बीच कोई समानता है। मैं उससे नफरत करती हूँ। मिथुन भी उसकी परवाह नहीं करते। मैं उतनी सुंदर नहीं हूँ।